तो मैं चैनल फ्रेंड्स मैं राहूल आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि लास्ट टाइम मैंने फिट स्पार्क इगल आइनाइन मंगवाया था कि एक्सन कैमरा जिसकी परफॉर्मेंस मुझे बहुत खराब लगी जैसे ही मैंने उसको चार्ज के लिए डाला वो कैमरा हैंग हो गया तो बहुत खराब परफॉर्मेंस थी और उस पर एक स्लिप नहीं लिए था जिस पर यह लिखा हुआ था कि अगर आप 5 रेटिंग देते हो और अच्छा रिव्यू देते हो तो आपको इसकी माइक फ्री में मिलेगी और स्रिप आपको 199 का सिपिंग चार्ज देना प कैमरा नया मंगवाया जो कि तो अभी मैं खोल के उसको दिखाता हूं आपको और अपने आने वाले वीडियो में अगर ये कैमरा मुझे अच्छा लगा तो मैं इसी से अपनी ब्लॉगिंग आगे कंटिन्यू करूंगा मोटो ब्लॉगिंग तो चलिए वीडियो में बने रह बहुत ही अच्छी पैकेजिंग है इसकी और यह बिल मेरे को यह पड़ा दस अजार दोसो पैंतेस रुपए गा इसका जो कैमरा है वो थोड़ा सा अंदर से हिला हुआ है अपने पोजिशन पर नहीं है वो कोई नहीं अब इसको खोल के चेक करते है यह कैमरा बाहर से दिख रहा है उस वाले कैमरे में इगल आइन में नहीं था यह और यहाँ पर कुछ इसकी इसकी अस्पेसिफिकेशन दी हुई है 30 मीटर वाटर रेजिस्टेंस है यह दो स्क्रीन फ्रेंट और बैक है जाइरो अस्टेबलाइजेशन है और 4K कैमरा है यह 24 fps तक कर सकता है हाई डाफिनिशन और इधर आप देख सकते हैं यहाँ अस्पेसिफिकेशन है 30 मेगा पिक्सल्स पैनसोनिक MN 34 i20 सेंसर लगे हुए इस पर तो चलो इसको खोल के देखते है आगे इसकी पैकेशन उस वाले कैमरा से बहुत ही अच्छी है और इसको खोलने में बहुत दिक्कत नहीं हुई बहुत यासानी से खुल रही है और यहाँ यह है हमारा चुटकु सा कैमरा यह बहुत ही प्यारा है दोस्तो मेरे उस वाले कैमरा से सच में बहुत ही प्यारा है तो यह कैमरा है इसको बाद में चेक करेंगे और इस पर पहले सारे अशेसरी चेक कर लेते हैं तो इस पर जो accessories है वो eagle spark i9 की तरह तो नहीं है बट हाँ बहुत कम है और बहुत है simple है यह है helmet mount, यह helmet mount के stickers, यह charger cable, यह एक mount है और यह जिस mount के साथ लगा हुआ है यह water resistance और यह एक दूसरा mount है जिसको आप normally use कर सकते है यह bike की holder है, यह bike के लिए है और again यह mount दिये हुए है, bike के दो mount है और यह बहुत सारे, बहुत सारे हैं बस 3-4 दिये हुए हैं इसके साथ mount यह screen का guard है और यह है इसका wipe जिससे हम clean करेंगे इसको और यह camera की safety के लिए है, यह देख सकते हैं और यह यहाँ पर बहुत ही छोटा सा user manual तो यह camera अगले वीडियो में बस मैंने आपको unboxing दिखाई, अगले वीडियो में मैं इस camera का test करूँगा तो please जूडे रहें, आप please मेरे चैनल को subscribe करें और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो like, share और comment करना ना भूले, धन्यवाद आज की वीडियो के लिए इतना ही मिलते हैं अगले व्लाग में